न जाने कैसे कल हमारे शिक्षा मंत्री जी ने एक बात उठाई, मेरी अपनी व्यक्तिगत राय है कि ये गलत है। हमारे बिहार के बच्चे चाहे वो साइंस हो चाहे इंग्लिश में, हर सब्जेक्ट में ऑल इंडिया के टॉपर रहे हैं हर हमेशा। और बिहार ने ही तो साइंस के मामले में जीरो की गिनती तो बिहार से ही मिला है दुनिया को। तो ये
नमस्कार, news4nation देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ धीरज सिंह। बिहार सरकार की ओर से पिछले दिनों शिक्षक अभ्यर्थियों को लेकर एक फरमान जारी किया गया था, जिसमें कहा गया था कि बिहार के बाहर के जो बच्चे हैं वो बिहार में अब शिक्षक भरने बनने के लिए अपना आवेदन जमा कर सकते हैं। इसको लेकर बिहार में राजनीति तेज है। बता दें कि बीजेपी की ओर से लगातार कहा जा रहा है कि बिहार के बच्चों का जो हक है उसको छीनने वाला यह फरमान जारी किया गया है। इसको लेकर जब JDU MP सुनील कुमार पिंटू से पूछा गया तो उन्होंने साफ तौर पे कहा कि बिहार सरकार का जो यह फैसला है वो बिल्कुल सही है, चूँकि पहले के समय में भी बिहार के बाहर से जो शिक्षक थे वो भी बिहार में पढ़ाने के लिए आया करते थे। जब उनसे पूछा गया कि शिक्षा मंत्री ने कहा है कि साइंस और इंग्लिश जैसे विषयों में बिहार के शिक्षक नहीं मिल पाते हैं, तो उन्होंने साफ तौर पे कहा कि शिक्षा मंत्री का यह बयान बिल्कुल गलत है, चूँकि बिहारी बच्चों का जो टैलेंट है वो देश भर में चर्चा का विषय बना रहता है। क्या कुछ कह रहे हैं JDU MP सुनील कुमार पिंटू, छोड़ जाते हैं आपको उनके वीडियो के साथ।
देखिए, ये तो एक माननीय मुख्यमंत्री जी की सोच है कि बिहार को सिर्फ एक बिहार तक हम क्यों सीमित रखें। हमारे यहाँ तो पहले से भी नालंदा और विश्व यूनिवर्सिटी में तो पूरे देश विदेश से लोग पढ़ने आते थे। तो आज के तारीख में अगर बाहर के लोग आते हैं देने, अगर टीचर के इसमें अगर अप्लाई करते हैं तो कोई गलत बात नहीं है। जहाँ तक सवाल है कि बिहार के बच्चों के टैलेंट के सामने तो आज पूरी इंडिया नमस्तक है, चाहे I S I P S हो, चाहे किसी भी सेक्टर में आप देख लें तो बिहार के छात्रों का कोई हाथ नहीं पकड़ सकता। इसलिए मुझे पूर्ण विश्वास है कि बाहर के बच्चों को चांस कम मिलेगा और बिहार के ही लड़के, और न जाने कैसे कल हमारे शिक्षा मंत्री जी ने एक बात उठाई, मेरी अपनी व्यक्तिगत राय है कि ये गलत है। हमारे बिहार के बच्चे चाहे वो साइंस हो चाहे इंग्लिश में, हर सब्जेक्ट में ऑल इंडिया के टॉपर रहे हैं हर हमेशा। और बिहार ने ही तो साइंस के मामले में जीरो की गिनती तो बिहार से ही मिला है दुनिया को। तो ये कहना सरासर गलत है। और जो बच्चे आएंगे उनके लिए एक बहुत बड़ा रोज़गार और एक बहुत बड़ा मौका मिलेगा कि वो बिहार के बच्चों को शिक्षा देंगे।
बीजेपी की ओर से सर कहा जा रहा है कि बिहार बिहार के बच्चों का हक छीना जा रहा है इस फैसले के माध्यम से।
नहीं नहीं, किसी बच्चे का कोई हक नहीं छीना जा रहा है। आ, आप, मैंने कहा ही कि बिहार के बच्चों में इतनी टैलेंट है, वो तो देश के हर एक राज्य में जाकर सारे सीट निकालने में कामयाब हो जाते हैं। तो बिहार में बाहर से कोई आकर क्या निकाल लेगा? परंतु ये अच्छा है कि मौका है कि हम सबको चांस दे रहे हैं ताकि जितने भी बच्चे आएंगे या जो भी इसमें आएंगे तो उनकी मेरिट की तो पहचान तो होगी ना।